नमस्ते दोस्तों, camzia के इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। Pre wedding Edit की सीरीज में लास्ट टाइम हमने सीखा क्लिपिंग मास्क और आज हम दो मास्क सीखने वाले हैं। एक है quick mask और दूसरा है channel mask. तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा, अगर आपने ये सीरीज फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमारे ये जो camzia चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए। आपको सब्सक्राइब क्यों करना है, तो सब्सक्राइब करने के बाद अगर वो बेल आइकॉन का जो सिंबल है वो आप दबाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन आते जाएगी और आपका कोई भी एपिसोड मिस नहीं होगा। तो चलते हैं दोस्तों quick mask की तरफ कि जब हम क्विक सिलेक्शन टूल का इस्तेमाल कर सब्जेक्ट सिलेक्ट कर रहे होते हो तो कुछ पिक्सल ये रह जाते हैं और जब हम उन पिक्सल को सिलेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो वो हो नहीं पाते या सिलेक्शन जो है वो कुछ ज़्यादा हो जाता है, यानी कि ज़रूरती पिक्सल के अलावा दूसरे पिक्सल भी सिलेक्ट हो जाते हैं। तो ऐसे समय हम इस टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि हम बेहतर सिलेक्शन पा सकें। तो सबसे पहले आपको सिलेक्शन, क्विक सिलेक्शन के लिए मैं W प्रेस कर रहा हूँ। डब्ल्यू ए इसका शॉर्ट की है। क्विक सिलेक्शन से मैं ये सिलेक्शन कर रहा हूँ। तो आप देखते, देख सकते हैं क्विक सिलेक्शन से काफ़ी तेज़ी से सिलेक्ट कर रहा है। तो मैंने ये सिलेक्ट किया है और मैं क्यू दबाता हूँ। क्यू दबाने के बाद आप देख सकते हैं एक रेड कलर इसमें आ गया। कंट्रोल प्लस प्लस करके मैं जूम कर रहा हूँ। ये देखिए, ये मैंने जूम किया है। यहाँ पर जो चीज़ें हैं जो रेड कलर में दिख रही है, इसका ही मतलब यह है कि उसकी सिलेक्शन नहीं हुई है। तो करना क्या है, तो क्यू दबाने के बाद अगर मैं ब्रश टूल लेता हूँ, इस तरह से करता हूँ, तो इसका मतलब है वो इरेज हो रहा है, वो quick mask इरेज हो रहा है। और वही मैं अगर ब्लैक कलर लेता हूँ और उसको सिलेक्ट करता हूँ तो देखिए यहाँ पर वो फील हो रहा है। तो आपको समझ में आ गया रहेगा, मा-, जैसे मास्क में होता था, आ, आ, जो यहाँ पर मैंने ब्लैक मास्क रखा था वैसे ही सिमिलर चीज़ यहाँ पर है। तो हम लोग ये, आ, फा-, फास्टली एडिट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ पोर्शन बाहर गया है, तो मैं, अ, यहाँ पर, अ, मेक श्योर करता हूँ वाइट ऊपर हो और फिर मैं यहाँ से सिलेक्शन रिमूव कर रहा हूँ। अभी यहाँ पर, अ, जो है मैं फिर से एक्स दबाता हूँ और यहाँ पर मैं ड्रॉ करता हूँ। ड्रॉ करते समय मैं, अ, अ, ब्रैकेट का यूज़ करके एकदम स्मूथली अगर समझो मेरा सिलेक्शन करते करते अंदर अंदर की ओर चला गया, ये देखिए मैं जानबूझकर ये अंदर की तरफ डाल रहा हूँ, तो मैं एक्स दबा के फिर से इसको बाहर की तरफ ला सकता हूँ। ये देखिए मैंने इसको फिर से बाहर की तरफ लाया, ये देखिए। तो फिर से एक्स दबाता हूँ, मैं एकदम प्रॉपर करने की कोशिश करता हूँ। आप ब्रैकेट का यूज़ करके वो कम और ज़्यादा कर सकते हैं। सिलेक्शन हुआ है। मैं फिर क्यू, फिर से क्यू की बटन दबाता हूँ और आप देख सकते हैं कि सिलेक्शन आ चुका है। और मैं कंट्रोल जे दबाता हूँ तो आप देख सकते हैं मैं नीचे का लेयर ऑफ कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं इस तरह से ये कटिंग होती है। तो आप इससे समझ गए होंगे quick mask का यूज़ कैसा करना है। फिर से मैं ये लेयर, ये जो लेयर है ये डिलीट करता हूँ और हम लोग अगले इसमें आते हैं। तो अगला चीज़ क्या है, तो quick mask के बाद जो आती है वो चीज़ है channel mask. तो चलिए अब हम बात करेंगे channel masking के बारे में। ये तरीका आप आपके लिए फ़ायदेमंद कहलाएगा अगर आप specially hair cutting, subject cutting या फर कटिंग करना चाहते हो। कंट्रोल जे प्रेस करके उसकी कॉपी बना ले। अब हम आएंगे चैनल पैलेट पर। तो चैनल पैलेट कहाँ पर रहता है, तो लेयर के बा, बाजू में चैनल पैलेट होता है। यहाँ पर आपको चार चैनल दिखेंगे। एक जो है वो आरजीबी जिसका शॉर्ट की है कंट्रोल टू, रेड जिसका शॉर्ट की है कंट्रोल थ्री, ग्रीन का शॉर्ट की है कंट्रोल फोर और ब्लू का शॉर्ट की है कंट्रोल फाइव। तो मैं यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कंट्रोल फोर दबा रहा हूँ, कंट्रोल थ्री दबा रहा हूँ और कंट्रोल टू दबा रहा हूँ। अगर मैं मुझे फिर से चाहिए कंट्रोल थ्री, कंट्रोल फोर और कंट्रोल फाइव से मैं अलग-अलग चैनल में जा सकता हूँ। तो जब आप इन स्वतंत्र चैनलों पर क्लिक करते हो तो आपको अलग-अलग ल्यूमिनोसिटी वैल्यू दिखाई देती है ब्लैक एंड वाइट कलर में। अब आपको इनमें से किसी ऐसे चैनल का चयन करना है जिसमें आपको हाई कॉन्ट्रास्ट नज़र आए। तो फिलहाल मैं इस चैनल को चयन करता हूँ। मुझे ब्लू चैनल परफेक्ट लगा तो मैं ब्लू चैनल को आके उसकी एक डुप्लीकेट चैनल मैं बनाता हूँ। तो यहाँ पर आ गया ब्लू कॉपी और उसका शॉर्ट क्या आ गया कंट्रोल सिक्स। तो ब्लू चैनल, ब्लू कॉपी होने के बाद फिर मैं कंट्रोल एल दबाता हूँ और आप देख सकते हैं मैं क्या कर रहा हूँ अभी, मुझे वाइट ज़्यादा वाइट करना है और ब्लैक ज़्यादा ब्लैक करना है। तो आप देख सकते हैं, देखिए मैं ब्लैक ज़्यादा ब्लैक कर रहा हूँ और वाइट ज़्यादा वाइट कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से उसको चेंज करना, चेंज करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप बोलते रहेंगे ये क्यों कर रहा हूँ, तो मुझे ये पूरा जो, आ, ये है, आ, इमेज है वो पूरी ब्लैक दिखनी चाहिए, इसलिए मैं ये कर रहा था। मैं यहाँ पर ओके दबाता हूँ, फिर मैं ब्रश टूल लेता हूँ। ब्रश टूल में नॉर्मल कर, आ, नॉर्मल मोड में मैं इसकी साइज़ बढ़ाता हूँ और मैं यहाँ पर वाइट कलर से पेंट कर रहा हूँ, जिस वजह से सेपरेशन दिखे। ये देखिए मैं यहाँ पर वाइट कलर से आ, ब्रश कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ये पूरी इमेज निकाल ली। तो अभी मेरे लिए क्या है, तो सिर्फ ब्लू की कॉपी में सिर्फ इमेज ब्लैक कलर में दिख रही है। मैं यहाँ पर एक्स दबाता हूँ और मैं जो अंदर की पोर्शन है उसको ब्लैक कलर से पेंट कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ पर ब्लैक कलर है उसको मैं पेंट कर रहा हूँ। तो दोस्तों जैसे मैंने बताया, मैं यहाँ पर अभी जूम कर रहा हूँ। जूम करके मेक श्योर करता हूँ कि फोरग्राउंड, फोरग्राउंड में ब्लैक हो और मैं यहाँ पर ये जो चीज़ है वो इरेज कर, आ, अपना ब्रश, ब्रशिंग कर रहा हूँ। इसके लिए मैंने ब्रश टूल का यूज़ किया है। अगर मुझे देखना है कि परफेक्ट हो रहा है या नहीं, यहाँ पर क्या है, तो मैं ऊपर के लेयर पे भी क्लिक कर सकता हूँ और फिर नीचे के लेयर पे क्लिक करके मैं फिर से ब्रशिंग कर सकता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पर क्लिक किया है, फिर ये कर रहा हूँ। यहाँ से मुझे स्ट्रेट लेना है तो मैं शिफ्ट दबाता हूँ और फिर यहाँ पर क्लिक करता हूँ। फिर यहाँ पर क्लिक करके फिर से शिफ्ट दबाता हूँ तो देखिए स्ट्रेट लाइन में वो आ रहा है, जो ब्लैक कलर है वो स्ट्रेट लाइन में आ रहा है। फिर यहाँ के जो भी चीज़ें हैं वो मैं इस तरह से फिर चेक कर रहा हूँ सब परफेक्ट है या नहीं।
फिर से मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, बराबर है। ये देखिए जिधर जिधर रह गया है वहाँ पर आपको ब्लैक से पेंट करवाना है। ये देखिए यहाँ पर फिर से चेक करता हूँ, ये देखिए यहाँ पर, और इस तरह से मैंने ये पूरी सिलेक्शन कर ली है। अभी करना क्या है, अभी मैं कंट्रोल दबा के अगर इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए आपको सिलेक्शन मिल गया। फिर मैं आरजीबी पे आता हूँ, ये लेयर ऑफ यानी जो ब्लू कॉपी है मैं ऑफ कर देता हूँ और लेयर पे आता हूँ। और लेयर पे आने के बाद जो मेरा फर्स्ट लेयर है उसको मैं कंट्रोल जे करता हूँ। तो कंट्रोल जे से क्या होगा, तो देखिए यहाँ पर रिवर्स सिलेक्शन हो गया है। तो रिवर्स सिलेक्शन जाने के लिए हमारे पास की है कंट्रोल शिफ्ट आई, यानी क्या, तो इन्वर्ट सिलेक्शन। तो मैंने यहाँ पर इन्वर्ट सिलेक्शन किया है और अभी मैं कंट्रोल जे दबाता हूँ तो आप देख सकते हैं ये इमेज परफेक्ट कट हो गई है। तो आपको इसमें समझा होगा किस तरह से हम लोग channel masking का यूज़ करके इमेज को कट कर सकते हैं। एक और बात, आपको लेवल का इस्तेमाल कर रिजल्ट ना मिले तो आप डॉज एंड बर्न का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, ताकि ब्राइटर पिक्सल ब्राइटर कर पाओ या डार्कर पिक्सल डार्कर कर पाओ। उसके एग्जाम्पल के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, ये लेयर ऑफ कर देता हूँ, चैनल पे आता हूँ और ब्लू की एक कॉपी मैं कर लेता हूँ। तो डॉज टूल क्या करता है, तो डॉज टूल ब्राइट कर रहा है और ब्राइटर पिक्सल ज़्यादा ब्राइट कर रहा है, और बर्न टूल क्या कर रहा है, डार्कर पिक्सल और डार्क कर रहा है और वाइट को डार्क में कर रहा है। इस तरह से भी आप ले, इस लेवल का इस्तेमाल कर रिजल्ट ना मिले तो आप इसी का यूज़ कर सकते हो। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.